कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। यहाँ पर हम लोग TRIGONOMETRY की सीरीज़ देख रहे हैं। इसमें हम लोग लेवल वन को स्टार्ट कर चुके हैं और लेवल वन में क्वेश्चन नंबर 15 तक हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है। क्वेश्चन नंबर 16 पे आते हैं। अगर आपने इसके पहले के क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिलेगी, वहाँ से जाके आके RD SHRMA को कंप्लीट कर सकते हैं जो भी क्वेश्चन बताए गए हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में टेन थीटा की वैल्यू दी गई है। टेन थीटा की वैल्यू दी गई है one by root seven. Tan theta की value one by root seven दी गई है और शो करना है कि cosec square theta minus sec square theta upon cosec square theta plus sec square theta is equal to three by four है। तो देखिए जब इस तरीके की का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप क्या करेंगे, एक इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखना, जो प्रूफ करना है आप इसको इसके इक्वल प्रूफ करेंगे तो इसको ये जो प्रूफ करना है आर एच एस के इक्वल, इसको आप क्वेश्चन के टर्मों में चेंज करने की कोशिश करें। क्वेश्चन के टर्म का क्या मतलब हुआ, ये टेन है ना, तो आप इसे भी ऐसा चेंज करिए कि ये लगभग टेन के फॉर्म में चेंज हो जाए। अब आप सबसे पहले क्या देखेंगे, आप देखेंगे यहाँ पर कॉसेक है, कॉसेक को क्या टेन के फॉर्म में लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते। लेकिन कॉसेक को आप जानते हैं कि कॉसेक स्क्वायर थीटा, आपको ये फार्मूला पता है कि cosec square theta is equal to, आप ये जानते हैं cosec square theta is equal to one plus cot square theta, ये आप बहुत अच्छे से जानते हैं ना, तो आप यही कर दीजिए। क्यों? क्योंकि अगर आपने कॉट के फॉर्म में चेंज कर लिया तो टेन को तो आप कॉट के फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपने ये फार्मूला पढ़ा है cot theta is equal to one upon tan theta, ये फार्मूला आपने पढ़ा है शुरुआत में, ठीक है, तो ये फार्मूला आपको पता है। अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, कॉसेक स्क्वायर थीटा को लिखते हैं one plus cot square theta minus, ध्यान दीजिएगा हमने ऐसा क्यों किया, यहाँ पर बहुत बच्चों को यही कंफ्यूजन होता है, वो पूछेंगे कमेंट में कि सर इसको वन अपॉन साइन में क्यों नहीं चेंज कर दिया। हम इसे टेन के फॉर्म में चेंज करेंगे क्योंकि क्वेश्चन भी टेन में। अब सेक को आप जानते हैं, सेक को क्या लिख सकते हैं, one plus tan square theta लिखा जा सकता है, one plus tan square theta upon इसे क्या लिख सकते हैं, one plus cot square theta plus one plus tan square theta लिख सकते हैं। कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए आपको। वन और वन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ क्या आ जाएगा cot square theta minus tan square theta upon, ये वन और वन यहाँ पर ऐड होंगे क्योंकि प्लस है, two plus cot square theta plus tan square theta. यहां तक सभी लोगों को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब आप बताइए कॉट थीटा क्या होगा। देखिए टेन थीटा अगर वन बाई रूट सेवन है तो कॉट थीटा क्या होगा, कॉट थीटा क्या आ जाएगा रूट सेवन, कॉट थीटा क्या आ जाएगा रूट सेवन। यहां पर हम वैल्यू पुट करते हैं, अब सभी सभी वैल्यू पुट करते हैं, root seven square minus one by root seven square upon two plus cot क्या है root seven square plus one by रूट सेवन स्क्वायर, ठीक है। यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। रूट सेवन का स्क्वायर क्या होगा, seven minus one by seven हो जाएगा ये। अब ये टू है, ये टू है और ये क्या है, ये रूट सेवन का स्क्वायर है, तो हम इसे बोल सकते हैं टू प्लस सेवन हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना, रूट सेवन का स्क्वायर क्या होगा, सेवन, तो ये कितना हो जाएगा, नाइन। हम बोल सकते हैं nine plus one by seven, क्यों, क्योंकि वन बाई रूट सेवन का स्क्वायर वन बाई सेवन होगा, ठीक है। Seven into seven forty nine minus one forty eight, forty eight upon seven, nine into seven, nine into seven sixty three plus one sixty four upon seven, seven और सेवन कैंसिल हो जाएगा, आ जाएगा forty eight upon sixty four. अब देखिए आंसर ये भी सही है, लेकिन आंसर को आप उस फॉर्म में चेंज करेंगे जो आपसे प्रूफ करने के लिए बोला गया थ्री बाई फाइव। तो बताइए सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट और सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, तो ये इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर क्या है, sec theta is equal to five by four और sine theta minus two cos theta upon tan theta minus cot theta. अब आप देखिए, आप फिर इस क्वेश्चन में यही बोलेंगे कि इसको हम क्या करें, क्वेश्चन के फॉर्म में चेंज करें, लेकिन एक दूसरा स्टेप भी होता है। अब आप बताइए, आप साइन को अगर सेक के फॉर्म में चेंज करेंगे तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, चेंज तो हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, देखिए ऐसे क्वेश्चंस में आपको क्या करना है, एक ट्रायंगल ड्रा करना है, ठीक है, इस तरीके से, और आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है, यहां से। अब देखिए सेक थीटा, सेक थीटा की बात करें तो सेक थीटा क्या होता है, हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस। क्या होता है, हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस। सेक की वैल्यू होती है हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस, तो ये हाइपोटेन्यूज है, ठीक है, ये क्या है, बेस है, ठीक है। सेक थीटा आपको दिया गया है फाइव बाई फोर, आपने इस तरीके से बोल दिया। सेक क्या होता है, हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस, तो आपने हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस दे दिया इसे। हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, अगर ये फाइव है, ये फोर है, तो ये साइड थ्री होगी, ये साइड क्या होगी, थ्री, क्योंकि ये ट्रिपलेट होते हैं, ठीक है। थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर ही फाइव होगा, ये आपको पता है, ठीक। अब देखिए, अब यहाँ पर साइन है, कॉस है, टेन है, कॉट है, इन सबकी वैल्यू आप ट्रायंगल से पता कर सकते हैं। देखते देखिए साइन थीटा, साइन थीटा क्या होता है, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse आ गया साइन भी, ठीक है। कॉस क्या होगा, कॉस, कॉस क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो फोर अपॉन फाइव, कितना आ जाएगा, फोर बाई फाइव। और जब भी कभी आपको साइन और कॉस पता हो और टेन पता करना हो तो दोनों को डिवाइड करा दीजिए। साइन और कॉस को डिवाइड करेंगे, फाइव और फाइव कैंसिल, कितना आ जाएगा, टेन, थ्री बाई फोर, ठीक है। टेन भी पता चल गया। अब क्या चाहिए, कॉट। अगर आपको टेन पता है और कॉट पता करना है तो आप उसका रेसिप्रोकल चेक कर लीजिए, थ्री बाई फोर है तो कितना आ जाएगा, फोर बाई थ्री, ठीक है। ये सभी पॉइंट आपको समझ में आ रहे होंगे। अगर कोई पॉइंट नहीं समझ में आ रहा तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए। इस तरीके से हमने साइन, कॉस, टेन, कॉट पता कर लिया। अगर ये किसी को नहीं समझ में आया तो स्टार्टिंग के वीडियोस देखिए जहां पर पाइथागोरस थ्योरम बताया गया। अब साइन क्या है, साइन है थ्री बाई फाइव, साइन क्या है three by five minus cos क्या है फोर बाई फाइव और टू है कॉस, टू टाइम्स है कॉस, तो four by five into two eight by five, Eight by five upon tan क्या है थ्री बाई फोर, टेन क्या है three by four minus cot क्या है फोर बाई थ्री, कॉट क्या है फोर बाई थ्री। ठीक है, यहाँ पर आप देख रहे हैं डिनोमिनेटर सेम है लेकिन यहाँ डिनोमिनेटर सेम नहीं, तो हमने यहाँ फोर से मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है, यहाँ पर थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया डिनोमिनेटर को सेम करने के लिए। ठीक, अब ये कितना हो जाएगा देखिए, ये थ्री माइनस एट कितना होगा माइनस फाइव बाई फाइव, ये थ्री थ्री नाइन और नाइन से सिक्सटीन माइनस होगा, नाइन से क्या करेंगे सिक्सटीन को माइनस करेंगे सेवन आ जाएगा, वो भी माइनस में, अपॉन ट्वेल्व, माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएगा ना, न्यूमरेटर फाइव बाई फाइव क्या आ जाएगा one upon seven by twelve, one upon seven by twelve है तो मतलब ये ट्वेल्व बाई सेवन है, ये कितना है ट्वेल्व बाई सेवन है। इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिया। देखते हैं नेक्स्ट ये क्वेश्चन। अब देखिए इसमें क्या बताया गया है, tan theta is equal to twelve by thirteen, tan theta की वैल्यू ट्वेल्व बाई थर्टीन दिया गया है और फाइंड क्या करना है two sine theta into cos theta, two sine theta into cos theta upon cos square theta minus sine square theta. अब देखिए यहाँ पर साइन और कॉस है और यहाँ पर भी साइन और कॉस है, तो आपको ये पता होगा कि जब साइन और कॉस न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में अगर आ जाएंगे तो टेन बन जाएगा। अगर हम इसे कॉस से डिवाइड करा दें तो कॉस कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर इसे हम कॉस स्क्वायर से डिवाइड कराएंगे न्यूमरेटर को तो कॉस तो कैंसिल होगा और स्क्वायर का रहेगा कॉस का, तो एक कॉस बचेगा जो क्या कर देगा टेन बना देगा। और यहाँ पर कॉस से डिवाइड कराएंगे स्क्वायर से तो ये वन बन जाएगा और ये क्या बन जाएगा टेन बन जाएगा। तो हम बोलेंगे dividing numerator and denominator by cos square theta. देखिए क्या आएगा, two sine theta into cos theta upon cos square theta. ठीक, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर को अगर डिवाइड करेंगे तो cos square theta minus sine square theta upon cos square theta, इस तरीके से कुछ आएगा। ये कॉस और ये कॉस कट जाएगा ना, ये क्या हो जाएगा टू इंटू टेन थीटा, क्या आ जाएगा टू टाइम्स टेन थीटा। समझ में आ रहा है ना, टू टेन थीटा कैसे हो गया, एक कॉस एक कॉस कट गया, साइन अपॉन कॉस टेन और टू पहले से। अब ये अगर कभी भी डिवाइड में है और अपॉन का साइन लगाए तो ये दोनों के साथ डिवाइड में जाएगा, इस कॉस के साथ भी जाएगा और साइन के साथ भी जाएगा। जब कॉस के साथ डिवाइड में जाएगा तब वन आएगा और जब साइन के साथ डिवाइड में जाएगा तब क्या आएगा टेन आएगा, तो टेन स्क्वायर थीटा आएगा। ठीक है, अब टेन है क्या twelve by thirteen, two times करेंगे तो twenty four by thirteen, twenty four by thirteen, ये one minus tan square theta है, तो टेन का स्क्वायर क्या हो जाएगा ट्वेल्व बाई थर्टीन, तो one forty four by one sixty nine.
one forty four by one sixty nine, ठीक है। अब इसे हम इस तरफ देखते हैं, twenty four by thirteen, one sixty nine से वन फोर्टी फोर माइनस करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, twenty five by one sixty nine. इसे हम बोल सकते हैं twenty four by thirteen into one sixty nine upon twenty five, बोला जा सकता है इस तरीके से या नहीं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर क्या करेंगे, थर्टीन और थर्टीन कैंसिल कर देंगे, ठीक, twenty four into thirteen three hundred twelve, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा three hundred twelve upon twenty five, कितना आ जाएगा three hundred twelve upon twenty five. तो इस तरीके से हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर एटीन, ठीक है, आप आंसर चेक कर सकते हैं बुक में, आप जाके आंसर चेक कर सकते हैं कि आंसर क्या आ रहा है, तो three hundred twelve by twenty five correct answer यही आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, cos theta is equal to three by five, sine theta minus one upon tan theta upon two tan theta, इसका आंसर बताएं। तो देखिए कभी भी अगर आपको क्वेश्चन में कुछ भी ना समझ में आए तो आपको जो वैल्यू दी गई उसे ट्रायंगल में आप साइड मान लीजिए और उससे जो दूसरी वैल्यूज हैं उन्हें पता कीजिए। देखिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, हमने एक राइट एंगल ट्रायंगल बना दिया, क्या कर दिया हमने, एक राइट एंगल ट्रायंगल बना दिया, ठीक है। अब हमें पता ही है क्या होता है बेस अपान हाइपोटेन्यूज, क्या होता है base, cos theta base upon hypotenuse होता है। ये थ्री और फाइव है तो ये कितनी होगी साइड, फोर होगी, ठीक। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर साइन थीटा है, हमें पता है साइन थीटा क्या होता है, perpendicular upon hypotenuse. Sine theta क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। कॉस थीटा क्या है, कॉस थीटा हमें पता ही है थ्री बाई फाइव, ठीक है। और टेन थीटा हम पता कर लेंगे, हमने बताया कभी भी अगर आपको साइन और कॉस पता है तो आपको टेन पता करने में प्रॉब्लम नहीं होगी, दोनों को डिवाइड करा दीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये तीनों वैल्यूज पता कर ली, साइन की, कॉस की और टेन की वैल्यू। साइन थीटा क्या है four by five, sine theta क्या है फोर बाई फाइव और टेन थीटा क्या आएगा, टेन थीटा आ जाएगा three by four, tan theta क्या आ जाएगा थ्री बाई फोर। यहाँ पर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं जिससे डिनोमिनेटर सेम हो जाए, ठीक है। इसे फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक। और डिनोमिनेटर में क्या है टू टेन थीटा, डिनोमिनेटर में क्या है टू टेन थीटा, मतलब eight by thirty, eight by three, eight by three. अब आप देखिए ये सिक्सटीन है, फोर इंटू फोर कितना होता है सिक्सटीन, और फाइव इंटू थ्री कितना होगा फिफ्टीन। सिक्सटीन से फिफ्टीन माइनस करेंगे तो कितना आएगा वन, और डिनोमिनेटर में कितना है ट्वेंटी, तो ये कितना हो जाएगा one by twenty is equal to eight by three. Divide करेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री बाई वन सिक्सटी, कितना आ जाएगा थ्री बाई वन सिक्सटी, ये राइट आंसर होगा। अब देखिए इसी के जैसा सेम क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ज़्यादा चेंज नहीं किया गया है उसमें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में साइन थीटा की वैल्यू थ्री बाई फाइव है, साइन थीटा की वैल्यू थ्री बाई फाइव दी गई है। देखिए अगर आपने एक बार क्वेश्चन करना सीख लिया तो सारे क्वेश्चन लगभग सेम होते हैं, और वहां पर आपसे cos theta minus one by tan theta, cos theta Minus one by tan theta और डिनोमिनेटर में बस वहाँ पर कॉट कर दिया गया है। डिनोमिनेटर में क्या कर दिया गया है, कॉट थीटा कर दिया गया है। अब देखिए साइन थीटा की वैल्यू थ्री बाई फाइव है, साइन थीटा की वैल्यू क्या है, थ्री बाई फाइव। तो ऐसे हम लोग क्या करते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं। ये क्या है, थ्री है, ये क्या है, फाइव है, ठीक है, क्योंकि साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो ये साइड कितनी हो जाएगी, फोर हो जाएगी। बेस कितना हो जाएगा, बेस फोर हो जाएगा, सिंपल सी बात है। अब हम इस ट्रायंगल में देखते हैं तो साइन थीटा यहाँ पर पता ही है आपको three by five, cos theta कितना आ जाएगा, ठीक है, four by five, cos theta कितना आ जाएगा, फोर बाई फाइव, और टेन थीटा कितना आ जाएगा, three by four, tan theta कितना आ जाएगा, three by four. Tan theta आप सोचेंगे कैसे पता किया जाता है, तो साइन और कॉस को डिवाइड करके टेन पता कर सकते हैं। कॉस क्या है, फोर बाई फाइव, हमने यहाँ पर कॉस की value four by five put कर दी। टेन थीटा क्या है, देखिए टेन थीटा है थ्री बाई फोर, लेकिन डिनोमिनेटर में है तो ये फोर बाई थ्री हो जाएगा। कितना हो जाएगा, फोर बाई थ्री, हम इसे फोर बाई थ्री बोल सकते हैं। यहाँ पर डिनोमिनेटर सेम करते हैं, फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया और इसे थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया। डिनोमिनेटर में है टू कॉट थीटा और कॉट क्या होगा, फोर बाई थ्री, कॉट क्या हो जाएगा, फोर बाई थ्री, ठीक है। अगर टेन थ्री बाई फोर है तो कॉट क्या होगा, कॉट उसका रेसिप्रोकल होता है, कॉट हो जाएगा फोर बाई थ्री। यहाँ पर भी आ जाएगा एट बाई थ्री, ठीक है। देख सकते हैं आप इस तरीके से क्वेश्चन। अब थ्री इंटू फोर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व, थ्री इंटू फोर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व, और four into five twenty. Twelve से माइनस करेंगे ट्वेंटी तो माइनस एट आएगा, कितना आएगा, minus eight upon twenty, sorry fifteen, five three जा फिफ्टीन, और ये एट बाई थ्री है, इसे भी चेंज कर देंगे थ्री बाई एट, एट और एट कैंसिल हो जाएगा, कितना आ जाएगा, माइनस थ्री बाई फिफ्टीन, ठीक है। तो इस तरीके से four into three twelve, five into four twenty, twelve से ट्वेंटी माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, एट, और थ्री फाइव जा फिफ्टी। यहाँ पर कॉट थीटा की वैल्यू हमें पता चली फोर बाई थ्री, टू से मल्टीप्लाई करा दिया एट बाई थ्री, ठीक है। आंसर इसका एक बार चेक कर लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में आंसर क्या आ रहा है, one by five minus one by five, इसे चेक करते हैं एक बार। साइन थीटा की वैल्यू हमें थ्री बाई फाइव दी थी और पता करना है cos theta minus one upon tan theta upon two cot theta upon two cot theta, question number twenty है, ठीक है। तो देखिए ये क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो बेस कितना हो गया फोर। अब देखिए साइन थीटा की वैल्यू पता है, कॉस थीटा क्या होता है, बेस अपार परपेंडिकुलर, तो फोर बाई फाइव हो गया। टेन यहाँ पर क्या आएगा, फाइव और five cancel, three by four आ जाएगा। कॉट क्या आ जाएगा, फोर बाई थ्री, ठीक है। कॉस थीटा की वैल्यू हमने यहाँ पर रख दी फोर बाई फाइव, कितनी रख दी, four by five. Tan theta कितना है, three by four, tan theta कितना है, टेन थीटा ही दिया गया था क्वेश्चन में, एक बार चेक कर लेते हैं, हाँ टेन थीटा ही था। टेन थीटा की वैल्यू कितनी है, थ्री बाई फोर, लेकिन ये फोर बाई थ्री हो जाएगा। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, डिनोमिनेटर को सेम कराना है, इसलिए हम यहाँ पर थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पर फाइव से, तो फोर इंटू थ्री कितना हो जाएगा, फोर इंटू थ्री हो जाएगा ट्वेल्व, और फाइव इंटू फोर कितना हो जाएगा ट्वेंटी। ट्वेल्व से ट्वेंटी को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का एट, और फाइव इंटू थ्री कितना हो जाएगा, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, यहाँ पर टू कॉट थीटा है तो ये एट बाई थ्री आ जाएगा। जब इसे चेंज करेंगे तो ये थ्री बाई एट हो जाएगा और एट और एट को कैंसिल कर देंगे तो माइनस थ्री बाई फिफ्टीन आ जाएगा। इसे आप एक बार चेक कर लीजिएगा इसका आंसर, ठीक है। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग आंसर बता सकते हैं। हाँ, जैसे वन बाई फाइव आ रहा तो क्या बात तो वही हुई ना, इसे हम कट करके माइनस वन बाई फाइव भी बोल सकते हैं, ठीक है, वही तो बात हुई, माइनस वन बाई फाइव या माइनस थ्री बाई फिफ्टीन, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं, इन दोनों क्वेश्चनों को हम लोग आज की क्लास में कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ पर tan थीटा की वैल्यू ट्वेंटी फोर बाई सेवन दी गई है और आपको बताना है sine theta plus cos theta की वैल्यू। तो इसे दो तरीके से किया जा सकता है इस क्वेश्चन को। सबसे पहले तो हम इसे फार्मूले से भी कर सकते हैं और दूसरा इसे हम ट्रायंगल के फॉर्म में चेंज करके साइन और कॉस की वैल्यू पता करके सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे करेंगे। हमने क्या किया, यहाँ पर एक राइट एंगल ट्रायंगल बना दिया, ठीक है। अब आपको पता होगा P B P H H B, ठीक है। अब यहाँ पर tan theta twenty four by seven है। tan थीटा क्या होता है, perpendicular upon base, perpendicular upon base, ठीक है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। 24 का स्क्वायर कितना होगा, 576, ठीक है, 24 का स्क्वायर होगा 576 और 7 का स्क्वायर होगा 49। 576 plus 49 is equal to 625, 625, root of 625 is equal to 25। तो ये साइड हाइपोटेन्यूज कितनी आ जाएगी, 25। अब देखिए यहाँ पर साइन थीटा कितना है, साइन परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है तो 24 बाई 25 आएगा। कॉस थीटा कितना है, ठीक है, कॉस क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो कितना आ जाएगा सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। और हमें क्या बताना है, इन दोनों क्वेश्चन का, इन दोनों का सम बताना है। तो डिनोमिनेटर सेम है, 24 और 7 कितना हो गया, thirty one upon twenty five, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा। इस तरीके से हम कर सकते हैं। देखिए आपको ये फार्मूला भी पता है, sec square theta is equal to one plus tan square theta, ठीक है। आप इससे भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। ये आपके लिए होमवर्क है, इस ट्रिक से बता दिया गया है, आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ से सेक की वैल्यू पता कर लेंगे। अगर सेक की वैल्यू पता चल जाती है, सेक की वैल्यू को पता करने के बाद आप कॉस की वैल्यू पता कर सकते हैं और साइन की वैल्यू पता कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, साइन थीटा की वैल्यू है A by B, sine theta क्या है, ए बाई बी, और आपको बताना है sec theta plus tan, tan theta in terms of A and B, ठीक है। तो देखिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। इस तरीके से हम इसे नोट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आपको समझ में आ रहा है। अब आपको ये पता होगा, अगर हम इसे बोल दें ए बी सी, तो यहाँ पर ए सी क्या है, हाइपोटेन्यूज। ए सी क्या होगा, ए सी इक्वल होगा A B square plus B C square के। ए सी क्या है, बी स्क्वायर, तो बी स्क्वायर हो जाएगा। ए बी क्या है, ए स्क्वायर, और बी सी साइड को हम एक्स बोल देते हैं, तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं x is equal to B square minus A square ना, ये बेस वाली साइड को हम ये बोल सकते हैं। ये पाइथागोरस थ्योरम से किया गया है। पाइथागोरस थ्योरम आपने ट्रायंगल में भी पढ़ लिया है। अगर आप NCERT solution देखना चाहते हैं तो आपको चैनल पे Class 10 MATHS NCERT के नाम से प्लेलिस्ट मिलेगी, वहां से जाके आप ट्रायंगल चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर बेस आपको बता दिया गया है B square minus A square. अब यहाँ पर सेक थीटा आपको पता करना है, हम इसे बोल सकते हैं B square minus A square. Sec theta क्या होगा यहाँ पर, सेक थीटा होता है हाइपोटेन्यूज अपान बेस, तो इसे हम बोल देंगे B upon B square minus A square root में, ठीक है, प्लस tan थीटा पता करना है। tan थीटा क्या होता है, tan थीटा की वैल्यू परपेंडिकुलर अपान बेस, तो ये क्या आ जाएगा A upon B square minus A square, ठीक है। अब देखिए दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, जब डिनोमिनेटर सेम है तो कोई दिक्कत नहीं, हम न्यूमरेटर को आपस में ऐड कर लेंगे। न्यूमरेटर को क्या करेंगे, ऐड करेंगे, तो ये आ जाएगा b plus a upon B square minus A square root में, ठीक है। आपका आंसर ये आ जाएगा। यहाँ तक क्वेश्चन सही है, लेकिन इसके बाद भी आप थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन कर सकते हैं। कैसे, इसे हम लिख सकते हैं b प्लस ए रूट में इंटू बी प्लस ए, ये लिखा जा सकता है। क्वेश्चन को दो बार b plus A b plus A लिख सकते हैं, क्योंकि EXPONENT AND POWER में आपने पढ़ा है root x into root x is equal to x होता है। क्यों? क्योंकि इसकी भी पावर वन बाई टू है और इसकी भी पावर वन बाई टू है, one by two one by two कितना हो जाता है, वन हो जाता है। यहां पर हम क्या बोल सकते हैं, इसे हम बोल सकते हैं b माइनस ए और b प्लस ए, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो ये आपका आंसर क्या आ जाएगा, root of b plus A upon root of B minus A. लेकिन ये भी प्रॉपर्टी आपको पता होनी चाहिए, root of A upon root of B को हम लोग ये लिख सकते हैं root of A by B, तो इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं root of B plus A upon root of B minus A. इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सोल्यूशन बता सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इन क्वेश्चनों के सोल्यूशन हम लोगों ने देख लिए हैं। आगे की जो क्लास होगी वहां पर इसके आगे के क्वेश्चन के सोल्यूशन देखेंगे, ठीक है। आप UNACADMEY ऐप पर जाकर वहां पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं, वहां पर क्लास 9th और 10th की मैथ वहां से आप पढ़ सकते हैं। Thank you class.